दिल्ली के उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने मंगलवार को एकल मां के बच्चे को मां की साख पर जारी पहला जाति प्रमाण पत्र सौंपा। यह पहली बार है कि अनुसूचित जाति समुदाय से संबंधित सिंगल मदर के बच्चे को दिल्ली में अपनी मां के जाति प्रमाण पत्र के आधार पर जाति प्रमाण पत्र मिला है। दिल्ली सरकार के मुताबिक पहले एससी/एसटी जाति प्रमाण पत्र केवल पिता के जाति प्रमाण पत्र या पितृ पक्ष प्रमाण पत्र के आधार पर जारी किए जाते थे। इस प्रक्रिया के कारण कई एकल माताओं को अपने बच्चों के लिए एससी/एसटी जाति प्रमाण पत्र नहीं मिल पाता था। गीता देवी एक ऐसी सिंगल मदर हैं जो पिछले आठ सालों से अपने बच्चे के लिए एससी जाति प्रमाण पत्र पाने के लिए संघर्ष कर रही थी। उसके आवेदन को कई बार यह कहते हुए खारिज कर दिया गया था कि पिता का जाति प्रमाण पत्र मौजूद नहीं है। आम आदमी पार्टी के विधायक विशेष रवि इस मामले को राजस्व विभाग, समाज कल्याण विभाग और दिल्ली के एससी/एसटी कल्याण विभाग के साथ उठा रहे थे। उन्होंने राजस्व विभाग के अधिकारियों को कई पत्र लिखे और अधिकारियों के साथ कई बैठकें भी की। उन्होंने दिल्ली विधानसभा में भी 2020 में सिंगल मदर एससी/एसटी माताओं की पीड़ा को उजागर करते हुए इस मुद्दे को उठाया था। एकल मां के जाति प्रमाण पत्र के आधार पर एससी/एसटी जाति प्रमाण पत्र जारी करने की प्रक्रिया में संशोधन के लिए परिपत्र जुलाई को जारी किया गया था। इसके बाद दिल्ली के उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने मंगलवार को एकल मां यानी सिंगल मदर के बच्चे को मां की साख पर जारी पहला जाति प्रमाण पत्र सौंपा।